नमस्कार, हम पढ़ रहे हैं पार्ट नमबर साथ शागत है जिसके कवी है शाम ज्यानिश्वर इस कविता में कवी ने कवी अपने प्रवासी भारतियों को अपनी दुख भरी यादों को बुलाकर मौरिश्यस आने के लिए प्रेदित कर रहा है कवी लगू भारत के आंगर में सभी का क्या कर ही है स्वागत कर रहे है अब हम आते हैं प्रिष्ट नमबर 36 का पहला परिचे पनिया जाहाज को कौन चड़ेजा अब भीया बड़ा डग लग रहा है उससे तो कहीं पुना होता है दुबारा दोहरा ना कर दे इतिहास हमारा इस उस धर्ती पर बिखर ना जाएं खोचते हुए निज बंधूँ को खोचते हुए निज बंधूँ को निज होता है अपने बंधू होता है भाई आस्मान की रहा पकर आगे चल मौरिश्यस की भूमे पर त्रेंगे सब मौरिश्यस वही लगू भारत नहर हो जैसे वही अमारा नहर होता है माई का बाबुल के लोग वही मिलेंगे बाबुल होता है तितार के देश पर देश के नाम मिटेंगे आसू थामे वही मिलेंगे स्वागत है इन पंक्तियों में कभी क्या कहना है कि हमारे सब बांधूं के मन में पानी में चलने वाले जाहाच को लेकर डर साथ समा गया है कि कहीं वहे काल भयंकर इतिहास फिर से दोहराया ना चाए उनके सामने सवाल है कि पानी में चलने वाले इस जाहाच पर अब कौन चड़े गा यह जग आज दुबारा इतिहास को वापस ना लाए इस धर्ती पर फिर से हम भिखर ना जाएं और ना ही एक बार अपने ही बंधूं का को डोलते रहे जाएं अब हम सब आस्मान में उड़कर मौरिशियस की धर्ती पर उतर जाएं यह वही हमारा नहर होगा और वही हमें हमारे पिता और परिवार यह लोग मिलेंगे अब देश प्रदेश से छुटकारा मिलेगा और दुखी अश्रूं को ठाम कर वही हम सब मिलेंगे आस्मान में उड़कर मौरिशियस की धर्ती पर उतरने वाले सभी बांधों का और दोस्तों का कवी अपने दिल से स्वागत करते हैं तो यहां पर इन पंक्तियों में कवी के कहने का अर्थ यह है कि अब पानी के जहाज पर चड़ने से क्या लगता है डर सा लगता है कि कहीं फिल से इतिहास जो है वो दुबारा वही इतिहास जो है वो दुबारा से हमें ना दोराना पढ़े तो इस तरह से कभी कहते हैं कि जब हम अपनी भारत की भूमी पर उतरेंगे तब वह भारत की भूमी हमें कहती लगेगी अपने नहर की तरह और वहीं पर हमें अपने पिता अपने भाई बंजों से हम जो है वो मिल पाएंगे और देश प्रदेश से हमें क्या मिलेगा छुटकारा मिलें का तो इन पंकियों में कभी मौरिशेस की धर्टी पर उतरने वाले सभी बांधों का और अपने दोस्तों का आधिन से क्या करते हैं स्वागत करते हैं अगली पंकिया हैं ये मेरी गिर मिटिया भाई परमिट अपनी जिगर चाप थी पर दास्ता पंग पंग होता है कीचड में जाग गिरे थे किन्तु युग लगे पंगच बनने को पंगच होता है कमल मारिच से मौरिशियस बनने में मारिच होता है राप्षग देखो इस पावन भूमी पर बन बांधों का सफन प्रणे यह तो तब था घास की पत्थर पत्थर में प्राण हमने डाले देखो इस देश में गूं गूं कर बिछडे बंधों के लहू करों का स्वागत है इन पंक्तियों में कवीचे कहने कार किये हैं कि हे मेरे गिर्मिटिया भाल्यों अंग्रेजों के गुलाम बन कर जेले गे अपार कश्ट को सहन करने में हमने जो हिम्मत दिखाई है वहे सब घिर्दिर ग्रावक थी मन को छुने वाली थी अंग्रेजों के गुलाम बन कर कीचड के दलदल में हम क्या हो गए थे फस गए थे कितने युग उस कीचड में कमल खिलने है मतलब कितने युगों के बार हम गुलामी से बाहर आ रहे हैं जिस प्रकार राक्षल से मौरिश्यस मतलब राक्षल से स्वर्ग बनने में युग बीट गे वैसे ही कीचड से कमल उगने में भी के युग बीट गे मौरिश्यस की इस पवित्र भूमी पर कई देशों से इकठा हमारे बांगों को सफलता पुरुवक ले जाया गया है इस सैयम को मलता भी पत्थर के समान कठोर बन गई है हमने पत्थर में प्रान पूंके हैं इस देश को घूंकर देखने का बता चलेगा कि आज तक लहू लुहान बंधू अब मौरिश्यस में इकठे हो रहे है कवी का कहना है कि इन सभी बंधू मांदों का मौरिश्यस में फिर्दे से हम क्या करते हैं स्वागर करते हैं इन पंक्तियों में कभी ने कहने का तिये है कि अंग्रेजों की गुलामी को जेलते हुए हमने बहुत से दुख सही है लेकिन अंग्रेजों की गुलामी सहते हुए हमें ऐसा लगता था कि हम जैसे कहां फस गए हैं कीचर में फस गए है लेकिन आज बहुत यूग के बाद उसी कीचर में क्या खिल उठा है? कमल जो है वो खिल उठा है जिस परकासे राक्षस जो है वो स्वर्ग बनने में यूग बीते वैसे ही कमल में, कीचर में कमल उगने में भी के यूग बीत गे लेकिन आज सब बिछड़े हुए लहु लुहान बंधू अपने मौरिश्यस में क्या हो गए है? उकठे हो गए हैं अगली पंक्तिया हैं, हे मेरे भारत, नेपाल, श्री लंका, पीजी, सूरिनाम, पाक, गयाना, सांथ अफरिका, यूके, यूएसे, कनाडा, फ्रांस, रेनियन, आधी के सहोदर बंधूओ इस मुभूमे में, तुम सभी की समरिती अंकित है, समरिती होता है यादे कलपर कहते हैं, स्वर्ग इसे हिंद महासागर का कलपना है, यह सत्य है, प्रिये भायो कलपना भी हो, तो स्वर्ग इसे तुम बना जाओ स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है कभी कहते हैं कि मेरे भारत, मेपाल, श्री लंका, फीजी, सूरिनाम, पाग गयाना के चहेते भायो साउंट अफ्रिका, यूके, यूएसे, कनाडा, फ्रांस, रेनियन के प्यारे भायों, मौरिशियस की इस भूमे में तुम्हारी सारी यादे जहराई तक खुदी हैं मतलत कि हमारे भारत वाके जो हैं इन अलग-अलग देशों में बित्रे हुए थे इस भूमे को हिंद महासागर का स्वर्ग कहते हैं यह कर्पना है या वास्तव पता नहीं प्रंतु मेरे भायों अगर यह कोई कर्पना भी हो तो भी मुझे विश्वास है कि आप सब यहां आकर इस धर्ती को स्वर्ग में बदर देंगे इसलिए कभी कहते हैं कि आप सबी मेरे प्रिये जैनों को मौरिश्यस की भूमी में हाज़ी स्वागत है कभी के कहने का यह है कि भारत वासी जो है अनेक अनेक देशों में फैले हुए थे लेकिन वो कहता है कि अधे टेशों में फैले होने के बाब जो थी आपकी यादे जो है इस भारत भूमी में समाई हुई थी और ये भारत की भूमी जो है वो हिंद महासागर का क्या है स्वर्ग है तो वो कलपना करते हैं कि मेरे सब भाई जो है वो मुझे ये विश्वास है कि ये इस धर्ति को में क्या हो जाएंगे स्वर्ग में इसको क्या कर देंगे बदल देंगे इसलिए वो कहता है कि मैं आप सभी प्रिये जनों का अपने मन से बहुत भागत करता हूँ ये कविता प्रवासी भारतिय हिंदी साहित्य संग्रें से लिख गई है अब हम बढ़ते हैं कविता के स्वाध्य की ओर पहला प्रश्न है उत्तर लिखिये स्वागत है कावे में दी गई सलाहा सलाह क्या दी गई है इसमें हमें उन पंकियों को लिखना है तो यहाँ पर कहा गया है कि योग यूगांतरों के बाद आज हम मिले हैं कौन मिले हैं हम सो भारत वात्सी हमारा इतिहास कर्ष्ट सब बूल कर हमें इकठा होना है नहर आकर अपनों को मिलना है शेज जिल्दगी सिट्टूबर विपानी है इसका बिठना भाग है प्रत्रम स्वाजर करते हुए दिलाया विश्वार सब बिठे थे आज सब इकठे होगे इस धरती को अब हम क्या करेंगे स्वर्भ बिला देंगे तीसरा है इभाग मारीच से शब्द बना है मारीच से शब्द क्या बना है? मौरिशयस ये शब्द चुहे वो बना है अगली पंकियां है प्रशन है काव्य सौंदर्य सावे सौंदर्य में ये दो पंकियां जिली गई है ये तो तब था घा की पत्थर पत्थर में प्राण हमने डाले उप्युक्त पंक्तियों का आशेस पस्ट कीजिए तो इन पंक्तियों में कहा गया है कि अंग्रेजों ने सभी बांधों को गिर्मिटिया बन कर क्या कर लिया था जंजीरों में जकर कर बिन बिन देशों में भेज दिया अब मौरेशियस की भूमी में यह सभी बांधों क्या हो गई है कि कठे हो गई है उस समय कोमलता भी पत्थर के समान कठोर बन गई थी इस देश को घूनकर देखने का पता चला तो आज हमने पत्थर में भी क्या डाल दिये प्रांचों है वो डाल दिये इस यह सभी बांधों को पठ्था जो है वो यहां दिया है स्वाज़त है कविता में डर का भाव्यक्त चनने वाली पंक्तिया ढूर कर अर्थ लिखिये पानिया जहाद जो अभी हमने पढ़ी पहली तीसरे चौथी पंक्तिया जो है कि कवि का कहना था कि पनिया जहाद पर कौन चड़ेगा भीया बड़ा डर लग रहा है उसमें तो इन पंक्तियों में कवि के कहने का अर्थ यह हैं कि हम सभी बांधों को पानी के जहाद पर पिर से न दोहराया जाए फिर नम कहीं अंग्रेजों के गुलाम न बन जाए फिर एक बार अंग्रेज सभी बांधों को गुलाम बना कर अलग अलग देशों में न भीचते इसलिए कविता में इन पंक्तियों में यहां बताया गया है कि भारत आने वाले लोग क्यों है वो पनिया जहाद पर पानी के जहाद पर चड़ने से इसलिए दर रहे हैं अगला है आपका अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति मतलब अपने शब्तों में इन प्रच्णों के उस्तर लिखे अपने विचारों को व्यक्त कीजिए विश्व बंधुत होता है विश्व में भाईचारी की भावना विश्व में आज हम सब लोगों को मिल जूलकर रहना है इस तरह के विचार जो है वो आज की समय की बहुत अवश्यक्त है क्योंकि आज सभी भारतियों को मिल जूलकर रहना है क्योंकि भारत में अलग लग धरम और संस्तितियों के लोग चूहें वो पाई जाते हैं लेकिर आज अवश्यक्ता है कि हम सब को एक होकर अपने भारत देश की रक्षा करनी है क्योंकि किसी भी देश की छोटी बड़ी गती विधियों का अप्रभाब आज संसार के सभी देशों पर किसी नाकिती रूप में अवश्यक्त रहा है इसलिए देश अब यह अनुबव करता है कि हमें मिल जूलकर भाई चारे के साथ अपना काम करना है और विश्व बंधुत्म की भावना को धारण करके हमें अपने देश की रक्षा करनी है इसलिए आज यह समय की मांग बन गई है कि हर भारतियों में विश्व बंधुत्म की भावना होनी चालिए तभी हमारा देश चो है वो सुरक्षित रहे पारिगा अगला प्रश्म है मात्र भूमी की महत्ता को अपने शब्दों में स्पस्ट कीजिए अब भारत अपनी जो मात्र भूमी रहती है जिस भूमी में हमारा जनम होता है उस भूमी का मनुष्य के जीवन के साथ एक गहरा लगाव भी होता है और मनुष्य को उस धर्टी से क्या रहता है प्रेम रहता है क्योंकि उसी धर्टी की गोर में खेल कर मनुष्य जो है वो क्या होता है बड़ा होता है और वे धर्टी जो है वो उसको कैसी लगती है मा के समाद, इसलिए कहा जाता है कि मात्र भूमे से हमें क्या करना चाहिए, प्रेम करना चाहिए और भारत भूमी तो एक ऐसी भूमी है, जिसमें अनेक महान गिशी मुनियों ने क्या लिया है, जनम लिया है इसलिए हमें अपनी मात्र भूमी की महत्ता को समझना चाहिए, और हमें इसकी रक्षा करना चाहिए, इसके अतिरिक भारत देश जो है, वो क्या देश है, क्रिशी प्रदान देश है और यहाँ पर हर समय खेतों में फसलें जो है, वो क्या होती रहती है, लहराती रहती है इसलिए हमें अपनी भारत धने की महत्ता को समझना चाहिए रसा स्वादन कीजिए गिर्मेटों की भावना तथा कवी की सम्वेधना को समझते हुए कविता का रसा स्वादन कीजिए तो कविता का रसा स्वादन करते हुए सबसे पहले हम देंगे शिर्शक शिर्शक में आता है कविता का नाम तो कविता का क्या नाम है? स्वागत है फिर रचना का उसको लिखा किसने है? शाम ग्याविश्वर ने तीसरा पॉर्ण जो रहता है उसमें रहता है कि इसकी कलपना क्या है? तो इसमें जो है वो क्या कलपना की गई है? कि कवी जो है वो अपने सभी भाई बंधों का मौरिशेस में क्या कर रहे हैं स्वाधत कर रहे हैं जिनोंने बहुत वर्ष जो है वो अंग्रेजों की गुलामी में काटे थे और आज वो अपने भारत में क्या कर रहे हैं प्रवेश करने हैं और तो उसे ऐसा लगता है कि बहुत सालों तक वो जैसे कीचर में खसे हुए थे लेकिन आज उसी कीचर में क्या खिल उठा है फूल खिल उठा है ठीक है अब इसमें आ जाता है कि इसमें कौन सा रण सलंकार है तो इसमें जो है कभी प्रवासी साहित्या गया है और उसमें विदेशों में बसे भार्तियां द्वारा रचा सहित्ये इश्रेली ने आता है अब इस तरह से रशान स्वार्धन जो है वो इस कभीता का किया गया है अजला प्रश्ण है आपका जान कारिज देजिए साहित्य संबंधी सामानिय ग्यान अब प्रवासी साहित्य की आप विशेष्टा हैं क्या बताऊगे जहां प्रवासी साहित्य की विशेष्टा हैं क्या रहती है उसमें हमें अपनी जो हमारी संस्कृती है उसकी जलग मिलती है पिर जो हमारे स्थानिय दीती दिवाज रहते हैं उनकी विशेष्था मिलती है पिर जो हम स्थानिय भाषा का परियोग करते हैं जो उसमें मुहावरे रहते हैं कावते रहते हैं उनकी जानकाली हमें ठाप होती है अगला है अन्य प्रवाशी साहित्यकारों के नाम, तो इसमें आता है उशा वर्मा, डॉक्टर, लक्षमी मल सिभनी और खृष्ण भिहारी, ये सब जो है वो अन्य प्रवाशी साहित्यकारों में गिले जाते हैं, व्याकरण भावें अलंकार को हम अगले व्याकरण में पुर करेंगे तो यहां पर आपकी यह कविता जो है वो समाप्त होती है धन्याद